मेरे को ना बहुत ज़रूरत है अपने हिसाब से रहने की, अपने तरीके से रहने की, अपनी ज़िंदगी में खुश रहने की। तुमको भी ज़रूरत है क्या? मेरे को तो बहुत ज़रूरत है।
आओ मेरे को भी। आ, मेरे को भी बहुत ज़रूरत है। Oh, that's so cute. हम सबको ज़रूरत है ज़िंदगी में खुश रहने की, अपने तरीके से रहने की।
मेरे को भी रे बाबा, मेरे को भी।
कोई भी दुनिया में ऐसा इंसान नहीं होगा जो ये कहेगा मेरे को ज़रूरत नहीं है। हर इंसान यही चाहता है, पर ज़िंदगी क्या चाहती है? हाँ जनाब, बात तो यही है कि ज़िंदगी क्या चाहती है। ज़िंदगी में खुश रहने की चाहत तो सबकी है, पर ज़िंदगी देखती है कोशिशें किस किस की है। कोशिशें, ये कोशिशें करनी पड़ती हैं हमें खुश रहने की, not forcefully but खुश रहने का तरीका अपना कर। चलिए मान लेते हैं मैं आपको अपनी सारी प्रॉब्लम्स बता रही हूँ कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, बट ये बताइए क्या उससे कोई भी बेनिफिट मुझे मिलने वाला है? ऑफ कोर्स एडवाइस मिलेंगी बहुत सारी <laughs> मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम्स मेरी हैं तो इनसे कैसे डील करना है ये सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ। इनका सॉल्यूशन भी मुझे ही ढूंढना होगा और कोई नहीं ढूंढ कर मुझे दे सकता। Different people, different perspectives, different problems, different solutions. ज़िंदगी बस इसी पर डिपेंड करती है और जैसे ही आपने उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन ढूंढ लिया, you are going to be very happy in your life.
समझ में आ रहा है कुछ कि सब ऊपर से जा रहा है?
अब आते हैं मेन पॉइंट पर, मुद्दे की बात। मुद्दे की बात यह है कि आज के टाइम में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है हमें कोई सुनने वाला, कोई समझने वाला नहीं है, और जिसको हम ढूँढने के चक्कर में अपनी लाइफ स्पॉइल कर रहे हैं। जहाँ पर बात आती है कोशिशों की, अगर आप कोशिशें सही डायरेक्शन में कर रहे हो तो आपको फ्रूटफुल रिजल्ट्स मिलेंगे।
It's sure मिलेंगे। बट अगर कोशिशें ही गलत डायरेक्शन में हो रही हैं तो वो कहाँ से अच्छे रिजल्ट्स देंगी? तो अब इस प्रॉब्लम के लिए कि बात करने के लिए कोई नहीं है तो उसके लिए हमारे पास क्या सॉल्यूशन हो सकता है? That's only one solution which is self counselling. Yes, आप काउंसलिंग के लिए दूसरों के पास जाते हो। Self counselling is not about कि आप बीमार हो, आपके दिमाग में कोई प्रॉब्लम चल रही है या आप किसी चीज़ से सफ़र कर रहे हो, उसकी वजह से सेल्फ काउंसलिंग की ज़रूरत है, या जनरली काउंसलिंग जिस पर्सपेक्टिव में यूज़ की जाती है उससे बिल्कुल हटकर self counselling is like meditation, is like sitting with yourself, अपने साथ बैठना, अपने साथ बातें करना। And at the end of the day आप ही वो इंसान हो जिसने पूरा दिन बिताया, जिसने पूरा दिन कुछ ना कुछ किया। अब ये आपको ही आइडेंटिफाई करना है कि जो आपने पूरे दिन में किया वो फ्रूटफुल है कि नहीं। Only you can tell yourself this thing. आप किसी और पर्सन के पास जा रहे हो, आप उसको बता रहे हो मैंने ऐसा किया, वैसा किया, ये किया, यो वो किया, वो इंसान अपने पर्सपेक्टिव से आपको देखेगा। हो सकता है जो आपने किया पूरे दिन में वो उस इंसान के लिए सही ना हो, उसके लिए बेनिफिशियल ना हो। अब आप इस वजह से दूसरे के पर्सपेक्टिव की वजह से आप नेगेटिव क्यों हो? That is why I always believe in self counselling, जहाँ पर कोई आपकी मदद नहीं कर सकता, आप अपनी मदद खुद करो। आप खुद अपने आप को सोचो, समझो, देखो और रीइन्वेंट करो। For this you need self counselling.
Literally I think like self counselling का कॉन्सेप्ट अगर हमें स्कूल टाइम से पढ़ाया जाए तो डिप्रेशन की प्रॉब्लम्स और भी मेंटल इश्यूज जो भी होते हैं किसी भी इंसान को, वो सब ना हो।
Now think about this कि आपकी लाइफ में कुछ भी हुआ हो, आपके पास्ट में, आपके प्रेजेंट में भी कुछ भी प्रॉब्लम्स चल रही हो, क्या किसी और को इतना फ़र्क पड़ रहा है जितना आपको पड़ रहा है? किसी और को इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है कि रोना नहीं है किसी भी बात के लिए, रोना इज़ not the solution. और कई बार हम ऐसा करते हैं, चलो अपने आप तो रो ही रहे होते हैं, दूसरों के सामने भी रोना धोना शुरू कर देते हैं कि ऐसा है वैसा है ये वो। रोना नहीं है, चीज़ों को बदलना है, जो भी है, जहाँ भी प्रॉब्लम है सब बदलना है, सब चेंज करना है। Take charge of your life, take that responsibility of your life. जो भी पढ़ाया गया, सिखाया गया, समझाया गया, एक टाइम आने के बाद वो किसी काम का नहीं रहता है। उसके बाद आपको कुछ नया समझना पड़ता है, नया पढ़ना पड़ता है, नया कुछ सीखना पड़ता है आगे बढ़ने के लिए। और ये जीवन है, जीवन में सिर्फ आगे बढ़ना ही मैटर करता और कुछ मैटर नहीं करता। So I am starting a new series which is named self counselling, because I think जैसे मेरे पास्ट में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, जीवन में बहुत सारे इश्यूज थे, उन सबसे मैं कैसे निकली, मैं बाहर काउंसलिंग करने के नहीं, मैंने अपनी हेल्प खुद की है। एंड you won't believe, मुझे आज, आज तक एक भी ऐसा इंसान नहीं मिला है जिसको मैं हंड्रेड परसेंट कहूँ कि हाँ, this person is absolutely right in everything. कुछ हैं जो बातें आपको इम्पैक्ट करेंगी, कुछ अच्छी लगेंगी, but on the other hand आपके लाइफ एक्सपीरियंसेस इतने अलग होते हैं ना कि अगर आप सोचोगे कि मैं इस पर्सन को अपना मेंटोर बना लूँ and my life would be at ease, then it's not possible. Your life experiences are absolutely different. You have to understand this thing. First of all, self counselling में सबसे ज़रूरी यही है कि आपकी ज़िंदगी अलग है, आपके एक्सपीरियंसेस अलग हैं, आपकी लाइफ बिल्कुल अलग है। इसीलिए आपको ही आपका रास्ता भी बनाना है, आपकी मंजिल तक पहुंचना है। In this series of self-counseling, I am going to share with you my, my own experiences, how I overcome from all those situations in my life and how I moved on after years and years of standing stagnated at one place. तो अब मेरी यही कोशिश है कि जिस तरह से मेरी ज़िंदगी थोड़ी आसान हो गई है, मैं भी दूसरों की ज़िंदगी वैसे ही आसान कर सकूं, और यही कोशिश मुझे खुश रखती है। It makes me happy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with a different perspective about self counselling and LifesUnthinkableInterpretations. See you in the very next video. Until then, lots of happiness, love, peace to you, to me. Bye for now. Take care.
See ya. See ya.